हेलो एवरीवन तो आज हम सीखेंगे कि पाइथन के प्रोग्राम की मदद से हम किसी भी इमेज के अंदर अपना एक टेक्स्ट डेटा कैसे हाइड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए सबसे पहले हम अपना एक मॉड्यूल को डाउनलोड करेंगे जिसका नाम है स्टेगनो। तो अगर आप विंडो इस्तेमाल कर रहे हैं तो अपना कमांड प्रॉम्प्ट ओपन कर लीजिए और उसमें एक कमांड लिखिए जो कि मैं अपनी स्क्रीन पर आपको लिख कर दिखा रहा हूँ, जो कि है pip space install space stegano, जिसके स्पेलिंग है S T E G A N O. ये लिखने के बाद आप एंटर प्रेस कर दीजिएगा, आपका ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। और अगर आप लाइनक्स लाइनक्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप कमांड लिखिए सूडो स्पेस पिप थ्री। अगर आप पाइथन का थर्ड वर्जन इस्तेमाल कर रहे हैं तो, अगर आप पाइथन का सेकंड वर्जन इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप पिप टू लिखेगा स्पेस इंस्टॉल स्पेस स्टेगनो, फिर एंटर, फिर अपना पासवर्ड एंटर करिए, फिर एंटर प्रेस कर दीजिए, आपका ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। ये मेरे पास पहले से डाउनलोड है, इसलिए रिक्वायरमेंट ऑलरेडी सेटिस्फाइड शो कर रहा है। तो ये तो हो गया हमारा डाउनलोड। अब हम अपनी ओपन कर लेते हैं आईडी। आप कोई भी आईडी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैं यहाँ पर विजुअल स्टूडियो कोड इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो उसको मैंने ओपन कर लिया है। और फिर सबसे पहले मैं अपनी इस एम्प्टी फाइल को करूँगा सेव। तो उसके लिए मैं फाइल पर जा रहा हूँ और सेव करूँगा। आप इसको कहीं पर भी और किसी भी नाम से सेव कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैं इसको डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ हाइड के नाम से, hide dot P Y, but end में डॉट पी वाई लगाना मत भूलिएगा। ये हो चुकी है अब सेव। अब हम इंपोर्ट करेंगे अपना फंक्शन, मतलब कि मुझे पूरा का पूरा स्टेगनो मॉड्यूल नहीं चाहिए अपने प्रोग्राम के अंदर, क्योंकि पूरे मॉड्यूल की मुझे ज़रूरत नहीं है। तो उसका एक क्लास का एक फंक्शन है, उसी मॉड्यूल के अंदर एक क्लास है, उसका एक फंक्शन है जिसका नाम है एल एस बी। मैं सबसे पहले अब इसको जूम इन कर लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिखे और समझाए। तो मैं उसके लिए लिखूँगा from stegano import L S B. ये एल एस बी की फुल फॉर्म होती है लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट। तो अब हमने इंपोर्ट कर लिया है इसको। अब हम, मैं एक वेरिएबल को डिक्लेयर करूँगा। आप किसी भी नाम से डिक्लेयर कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैं उसको कर रहा हूँ इमेज के नाम से, क्योंकि इसमें हम पास करेंगे हमारी इमेज का पाथ या फिर उसका नेम। अगर आपकी इमेज, जैसे कि आ, मेरी ये वाली इमेज है, ये इसी में या डेस्कटॉप पे, ये देखिए ये वाली, ये डेस्कटॉप पर ही है तो और मेरा प्रोग्राम भी डेस्कटॉप पे है, तो मुझे इसका पाथ डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिंपली उसका नेम पास कर दूंगा इसमें, जिसका उसका नाम है image dot J P E G. अगर आपका जैसे कि प्रोग्राम डेस्कटॉप पे है और इमेज कहीं डाउनलोड्स वाले फोल्डर में या फिर कहीं और, तो आपको यहाँ पर उसका पाथ पास करना पड़ेगा। तो अब हम इसके बाद करेंगे हमारा मैसेज राइट। तो उसके लिए मैं एक वेरिएबल डिक्लेयर कर रहा हूँ एम एस जी के नाम का, मतलब कि मैसेज। इसमें मैं पास करूँगा अपना मैसेज, टेक्स्ट डाटा, डेटा या फिर मैसेज, आप कुछ भी कह सकते हो जो कि सीक्रेट है, मतलब कि आप कुछ भी इसमें पास कर सकते हो जो भी आप हाइड करना चाहते हो एज ए स्ट्रिंग। तो मैं हाइड करना चाहता हूँ your secret message is here. तो मैंने डबल कोट्स में लिख दिया है हम आ, मेरा मैसेज जो कि मैं हाइड करना चाहता हूँ। मतलब कि आपको ये बस बताने के लिए है कि your secret message is here, मतलब कि आप यहाँ पर अपना मैसेज डाल सकते हो इस डबल कोट्स के अंदर, जो भी आपको हाइड करना है, जो भी मतलब कि दूसरे बंदे को दिखाना है हाइड करके, या फिर खुद ही हाइड करके रखने कहीं, फिर बाद में इसको देखना है। <clears throat> तो अब हम करेंगे हाइड। तो उसके लिए मैं एल एस बी डॉट, इसका एक फंक्शन है हाइड, को कॉल करूँगा। इसके में हमें दो आर्गुमेंट्स पास करने पड़ते हैं। पहला हमारी इमेज, मतलब कि जो भी जिस इमेज में हम अपना ये वाला डेटा मैसेज हाइड करना चाहते हैं वो, और दूसरा होगा मैसेज कि आप हाइड क्या करना चाहते हो। तो उसके लिए मैं लिखूँगा message is equal to M S G, क्योंकि हमारा मैसेज है डबल कोट्स में जाकर, मतलब एक स्ट्रिंग इसमें जाकर स्टोर हो रही है और ये इस स्ट्रिंग को हम पास कर देंगे। आप सिंपली अगर ये वाली लाइन नहीं लिखना चाहते तो आप simply message is equal to यहाँ पर भी डबल कोट्स करके ये यहाँ पर लिख सकते हो, टाइप कर सकते हो, वो आपकी मर्जी है। तो मैं अब इसके बाद करूँगा इसको सेव, मतलब कि इमेज के अंदर ये तो हो चुका है हाइड, अब उसको मैं सेव भी करना चाहता हूँ इमेज को, जिसमें कि ये हमारा डेटा होगा हाइड। तो मैं इसमें एक डॉट सेव फंक्शन में डबल कोट्स में उसका नेम पास करूँगा कि मैं किस नाम से अपनी <clears throat> image को करना चाहता हूँ सेव। तो मैं उसको करना चाहता हूँ save hidden data dot P N G के नाम से मैं उसको करना चाहता हूँ सेव।
तो अगर आप यहाँ पर जैसे कि आप नाम तो कोई भी रख सकते हो, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन आप डॉट जे पी ई जी रखते हो सेव करने के बाद उसका नाम, तो आपका ये मतलब प्रोग्राम जब आप इसको मैसेज को पढ़ना चाहते हो, रिवील करोगे, तो आपका ये आ, कुछ शो नहीं करेगा। अगर आप डॉट पी एन जी के नाम से उसको सेव कर रहे हो तो ही आपका ये मतलब प्रोग्राम, आपका ये इमेज का डेटा रिवील होएगा। तो ये तो कर लिया है हमने सेव। अब मैं अब इसको रन करके दिखा देता हूँ। तो उसके लिए मैं टर्मिनल में जा रहा हूँ, रन पे जा रहा हूँ, स्टार्ट डीबग करूँगा, पाइथन फाइल। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये रन होना स्टार्ट हो गया है और ये हो गया मेरा प्रोग्राम ख़त्म। अब मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ कि ये देखिए, ये मेरी हिडन डाटा वाली फाइल। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि इसमें और जो मेरी ये वाली इमेज थी इसमें दोनों में कोई भी फ़र्क नहीं है। ये देखिए, दोनों में आपको कोई भी फ़र्क नहीं पता चलेगा, लेकिन इसमें इसके अंदर हमारे डेटा है जो भी हमने हाइड किया है। तो उसको अब डेटा को रीड करने के लिए हम क्या करेंगे, उसको रीड करने के लिए हम करेंगे L S B dot reveal, एक फंक्शन है इसका रिवील नाम का। इसमें हमें पास करना पड़ता है हमारी इमेज का नेम, मतलब कि जिससे हमने, जिसके अंदर हमने डेटा सीक्रेट किया है, मतलब कि हाइड किया है, उसका इमेज का नेम या फिर उसका पाथ। तो मैं, मैंने हिडन डाटा से इसको सेव किया था, तो मैं यहाँ पर भी हिडन डेटा पास करूँगा, hidden data dot P N G. ये देखिए अब लेकिन हाँ, ये डेटा तो रिवील कर लेगा, इसको स्टोर करने के लिए हमें कुछ चाहिए। तो मैं वेरिएबल का एक वेरिएबल डिक्लेयर कर लेता हूँ, मैसेज नाम का is equal to, इसका जो भी डेटा होगा इसमें आकर स्टोर हो जाएगा। तो अब हम प्रिंट करेंगे इसको, तो मैं लिखूँगा प्रिंट डबल कोट्स में हिडन। ये आपकी मर्जी है कि डबल कोट्स में ये लिखना है कि नहीं लिखना है, वो आपकी मर्जी है। ये तो मैं वैसे ही अच्छा लगता है लिखने में, तो तो मैं प्रिंट करना चाहता हूँ मैसेज। आप सिंपली सीधा प्रिंट ब्रैकेट्स में मैसेज लिख सकते हो, वो आपकी मर्जी है। अब तो अब हम इसको करके देखते हैं रन। तो मैं उसके लिए रन पे जा रहा हूँ और स्टार्ट डीबग करूँगा। आप सिंपली F5 करके एंटर भी प्रेस कर सकते हो। तो यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा सीक्रेट मैसेज हो चुका है रिवील। ये देखिए यहाँ पर मेरे टर्मिनल में, ये मैं आपको बड़ा, ये देखिए यहाँ पर। तो अब आप ने ये सीख लिया है, बस यही था प्रोग्राम। ये जैसे कि यहाँ पर हाइड हुआ और फिर हमने रिवील किया, लेकिन ये तो हुआ है मेरे ही पीसी में कि उसी प्रोग्राम के अंदर। लेकिन आप चाहते हो कि आप कहीं और पहुँचाना चाहते हो इस डेटा को, मतलब कि अपने फ्रेंड को देना चाहते हो, किसी को भी देना चाहते हो, और इस आप सिंपली ऐसे भी कर सकते हो कि आपने ये एक इमेज उसको दे दी, प्रोवाइड कर दी और एक छोटा सा प्रोग्राम बना के दे दिया, उसकी ई एक्स दे देना, जिसमें उस प्रोग्राम में होगा कि from stegano import L S B, और सीधा ये तीन लाइनें लिखने की आपको ज़रूरत नहीं है। जब एक बारी हाइड हो गया है तो बाकी ये ये तीन लाइनें लिखने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप simply message is equal to variable का name is equal to L S B dot reveal, उसका नेम या फिर पाथ, और फिर उसको प्रिंट कर सकते हो डायरेक्टली। तो यह था प्रोग्राम हिडन अपना टेक्स्ट डेटा हाइड करने का। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही प्रोग्राम्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video. Thank you.